चलिए दिल्ली से आपको सीधे लाइव तस्वीरें दिखाते हैं। दिल्ली बीजेपी मुख्यालय में Press Conference चल रही है। Satish Poonia और Rajyavardhan Singh Rathore की Press Conference चल रही है।
कि इस तरह का माहौल बने। भाजपा का चाहे Rajasthan हो चाहे कोई भी राज्य हो, हमारा एक ही लक्ष्य रहता है कि सबका साथ हो और सबका विकास हो। लेकिन एक अपोजिशन पार्टी होने के नाते Rajasthan के अंदर अगर हम तुष्टिकरण को देखते हैं तो हम चुप नहीं रह सकते। अगर हम Rajasthan को जलता हुआ देख रहे हैं तो हम चुप नहीं रह सकते। और अगर जरूरत पड़ती है तो Rajasthan नहीं, बात दिल्ली में आकर दिल्ली की पूरी राष्ट्र की मीडिया के साथ करने की जरूरत पड़े तो आज वो भी आपके साथ करने के लिए आए हैं। और अचंभा नहीं होता अगर Rajasthan की कांग्रेस सरकार की इस तरह की सोच है, क्योंकि ये वही कांग्रेस पार्टी है जिसने हिंदू आतंकी शब्द दिया। पूरे देश के अंदर हम हमेशा कहते थे कि आतंकियों का कोई धर्म नहीं होता, लेकिन हिंदू आतंकी शब्द ही कांग्रेस पार्टी ने दिया। ये वही कांग्रेस की पार्टी है, इनकी विचारधारा वही है जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक हलफनामा दिया, एक एफिडेविट दिया कि राम, सीता, हनुमान एक काल्पनिक पात्र है। ये वही कांग्रेस पार्टी है, तो अचंभा नहीं होता किस तरह से ये तुष्टिकरण कर रहे हैं। 1966 के अंदर इंदिरा गांधी ने नागा साधुओं के ऊपर जो गौ हत्या के खिलाफ आंदोलन कर रहे थे उन पर गोलियाँ चलाई, तो बिल्कुल अचंभा नहीं होता कि Rajasthan सरकार आज तुष्टिकरण कर रही है। जहां जहां धर्म यात्रा निकल रही है हिंदुओं की, चाहे कोटा हो, बीकानेर हो या फिर अजमेर हो, वहां पे धारा 144 लगाई जा रही है। यानी पहले से ये सोचा जा रहा है, माना जा रहा है कि हिंदू तो कम्युनल है, हिंदू संप्रदाय सांप्रदायिकता बढ़ाएगा, इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है। और उसी के साथ साथ एक धर्म विशेष के लिए कानून निकाला जा रहा है कि यहां पर किसी भी हालत में बिजली की कटौती नहीं की जाएगी। ये दोनों की दोनों फर्क आप साथ देखिए। यही बात रखने के लिए आज प्रदेश के अध्यक्ष Satish Poonia जी यहां पर आए हैं। राजेंद्र राठौड़ जी और भजनलाल जी, रामलाल जी ये उस टीम में शामिल थे जो करौली गए। करौली के अंदर जो पूरा हंगामा हुआ उसका पूरा विस्तार से आपके सामने बात रखेंगे। मैं सतीश जी को आमंत्रित करता हूं।
नमस्कार मित्रों, अभी राष्ट्रीय प्रवक्ता सांसद राज्यवर्धन जी ने आपके बीच में एक पृष्ठभूमि रखी है। हमारे साथ में शहजाद जी और माननीय राजेंद्र राठौड़ जी हम सब के साथ में हैं। आज आप लोगों से इसलिए मुखातिब हुए कि वैसे तो मसले बहुत हैं। पिछले सवा तीन साल से कांग्रेस पार्टी की अशोक गहलोत जी की सरकार है।
Rajasthan के इतिहास में इस तरीके की नकारा, अकर्मण्य, भ्रष्ट, अराजक सरकार मैंने अपने जीवन में नहीं देखी। मैं नब्बे से राजनीति में हूँ, सरकार इनकी भी रही है। और जिस तरीके से Rajasthan में मुद्दों के तौर पर एक बड़ा मुद्दा किसानों के बीच में कर्जा माफी का आता है, जिसकी खुद वायदा किया था राहुल गांधी जी ने और कहा था कि चाहे सूरज उगे न उगे, चंद्रमा गायब हो जाए, दस तक गिनती गिनूंगा और कर्जा माफ हो जाएगा। दूसरा बड़ा मसला बेरोजगारी का है। 32.3% से भी ज़्यादा बेरोजगारी Rajasthan में है। 70 लाख बच्चों ने परीक्षा दी और रीट में चीट की गूंज आप लोगों तक पहुंची होगी। उस पर भी हम लोग सीबीआई की डिमांड कर रहे हैं और सरकार उस पर पीछे हट रही है। चौथा एक बड़ा मसला है करप्शन का, भ्रष्टाचार का। ये अनूठी सरकार है जिसमें भ्रष्टाचार का मेन्यू कार्ड बन गया। जैसे रेस्टोरेंट में अलग-अलग डिशेज की रेट्स होती हैं, वैसे रेवेन्यू डिपार्टमेंट की अलग है, लोकल बॉडीज़ की अलग है, पुलिस की अलग है। इसको एसीबी के अधिकारी एडमिट करते हैं कि जी हाँ, कुछ इस तरीके का नज़ारा Rajasthan में है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात Rajasthan के बारे में लागू होती है, Rajasthan के बारे में आप सब लोग जानते हैं पीसफुल स्टेट है। लोग वहाँ पर्यटन के लिए, रिहाइश के लिए, नौकरी के लिए, व्यापार के लिए आते थे। लेकिन Rajasthan की अर्थव्यवस्था पर यदि सीधे-सीधे चोट पहुंचती है तो वो एक पक्ष है कानून व्यवस्था का, और जब कानून व्यवस्था गड़बड़ होती है तो इनमें से कोई नहीं आता है। पर्यटकों की संख्या भी कम होती है, निवेश, निवेशकों की संख्या भी कम होती है। और उसका ताज़ा तरीन उदाहरण है कि पिछले 3 सालों में 7 लाख के करीब, 7 लैक्स एफआईआर ये पहली बार Rajasthan में दर्ज हुई है। और केवल इतना नहीं, इन 7 लाख मुकदमों में पिछले 21 से लेकर 22 तक का जो आंकड़ा है उसमें वो सब चीज़ें शामिल हैं जिसमें मॉब लिंचिंग भी है, जिसमें कम्युनल राइट्स भी हैं, और ख़ास तौर पर महिलाओं के मामलों में एक साल का आंकड़ा है 6,337, जो सिर्फ गैंगरेप, दुष्कर्म, उत्पीड़न की घटनाएं हैं। इस तरीके से जो प्रियंका गांधी जी कहती थी लड़की हूं लड़ सकती हूं, ऐसा लगता है कि उन्होंने Rajasthan की बच्चियों को, मातृशक्ति और महिलाओं को इसी तरीके से बेबस और लाचार इतना कर दिया कि कोई पीड़िता एम्बुलेंस कर्मी से रोटी मांगती है तो उसकी असमत ले ली जाती है। कहीं कोई सुरक्षित नहीं है। और इसमें जो अब यक्ष प्रश्न है जिसके लिए हम सब लोग आपके बीच में आए हैं, Rajasthan की इस शांति को किसी ने खत्म किया तो उसके दोषी अशोक गहलोत जी हैं। और अशोक गहलोत जी की जो अपीजमेंट की पॉलिसी है, साफ नजर आता है कि उन्होंने खुद ने एक ऐसा पक्ष खड़ा कर दिया बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक के नाम से। उनका पिछले तीन वर्षों का ट्रैक देखेंगे तो बहुसंख्यक अपने आप को त्योहार मनाने में भी हिचकते हैं, डर लगता है उनको, और इसके अनेकों ताज़ा तरीन उदाहरण हैं। वो कश्मीर फाइल्स को देखने पर बैन करने के लिए एक लगाते हैं, डिस्करेज करने के लिए। हिंदुओं के जितने त्यौहार हैं उनके लिए अभी लेटेस्ट अजमेर की रिपोर्ट आपने देखी होगी कि ऑर्डर किया एक का और उसमें ये कहा कि कोई प्रतीक चिन्ह का उपयोग नहीं कर सकेगा, कोई अपने धार्मिक चिन्ह का कोई नारा नहीं लगा सकेगा। जबकि अच्छे से पता है कि दो तारीख को, दो अप्रैल को जब भारतीय नववर्ष शुरू हुआ, नववर्ष होता है चैत्र में वर्ष प्रतिपदा पे, उस दिन पूरे देश और प्रदेश में बड़ी संख्या में और नव वर्ष के जुलूस निकलते हैं, परंपरागत रूप से सैकड़ों वर्षों से निकलते रहे। इससे पहले की पृष्ठभूमि में पीएफआई ने एक रैली की परमिशन मांगी कोटा के अंदर, उसको परमिशन दी गई बाकायदा। वहां बड़ी संख्या में लोग इकट्ठे हुए, हाँ, लाठी और हथियारों से लैस वो लोग थे। वहां जो नारे लगे जिस तरीके से अल्लाह अकबर से लेके तमाम किस्म के नारे जो विभाजक हो सकते हैं, इस तरीके के नारे लगे। बीकानेर में इसी तरीके से जुलूस पर पाबंदी लगी, भीलवाड़ा पर लगी, और इसी तरीके से एक को इम्पोज किया जगह जगह उन जुलूस को डिस्करेज करने के लिए। और जो करौली में हुआ वो अपने आप में बड़ा उदाहरण है। करौली के मामले में उसको जुलूस को परमिशन थी, परमिशन के बावजूद सीएलजी की मीटिंग हुई, जो दोषी थे वो सीएलजी की मीटिंग में मौजूद थे, और उसके बाद वहां जो घटना हुई वो सबके सामने है। उसके कुछ वीडियोस आपको दिखाएंगे और मेरे साथ में हमारे वरिष्ठ नेता और उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ जी उस डेलीगेशन में थे, सात लोगों का, जिसमें हमारे सांसद और विधायक उपस्थित थे। उन्होंने एक पूरी रिपोर्ट मुझे दी है, उसके कुछ अंश आप लोगों के बीच में वो बयां करेंगे। लेकिन प्रश्न ये है कि Rajasthan में जिस तरीके से अशोक गहलोत जी ने अपीजमेंट का काम किया है, पीएफआई को खुश करने का काम किया है, सो कॉल्ड माइनॉरिटी को राजी करने के लिए वोट बैंक की politics की है, उससे Rajasthan में ऐसा लगता है कि तालिबान का शासन है, क्योंकि इस तरीके से बर्बरता, इस तरीके से आतंक, इस तरीके से भय और खौफ का माहौल हमने कभी नहीं देखा। मैं मानता हूं कि वो राजनीति करते हैं, जादूगर हैं, प्रतिशोध की राजनीति करते हैं, लेकिन इस तरीके से Rajasthan के उन लोगों के सीधे सीधे मानव अधिकारों पर भी चोट करते हैं। क्या हिंदुओं के ह्यूमन राइट्स नहीं है? क्या वो पिटने के लिए हैं, मुकदमे के लिए हैं? और अभी भी बात वो शांति और सद्भाव की करते हैं, लेकिन अफसोस होता है इस घटना के बाद मुख्यमंत्री ये बयान करते हैं कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को हिंसा को रोकने के लिए आगे आना चाहिए। भाई, आप प्रदेश के मुख्यमंत्री हो, गृह मंत्री भी हो, आपकी नैतिक जिम्मेवारी भी है, पुलिस आपके अंतर्गत आती है। मोदी जी राजस्थान में आपकी सरकार चलाने के लिए आएँगे। मैं ये मानता हूँ कि ये एडमिट उन्होंने कर लिया कि भविष्य में अशोक जी का कोई रोल रहेगा नहीं और जो कुछ करेंगे मोदी जी करेंगे गवर्नेंस के लिए। लेकिन इस तरीके से श्रीमान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी एक निजी कार्यक्रम में सवाई माधोपुर आए, उसी दिन की घटना है। जेपी नड्डा जी का इस पूरी घटना से कोई रिलेवेंस नहीं था, लेकिन राजस्थान का मुख्यमंत्री क्या कहता है कि जेपी नड्डा आए और दंगा भड़काकर चले गए। मैं मानता हूँ कि इतना मानसिक असंतुलन किसी अविवेकशील व्यक्ति में हो सकता है जो अपनी कुर्सी के पाए को खिसकते हुए देखकर इस तरीके की बयानबाजी करता है। राजस्थान की पुलिस को कांग्रेस पार्टी के अपने लोगों की जासूसी के लिए बखूबी इस्तेमाल किया है और इसमें बहुत अरसे पहले की घटना सब आपके सामने, किस तरीके से अपने ही उप मुख्यमंत्री और पीसीसी के चीफ के खिलाफ राजद्रोह का मुकदमा इन्हीं की सरपरस्ती में होता है। राजस्थान में फोन टैपिंग, इसकी चर्चा आम है, तो पुलिस को जन सुरक्षा की बजाय अपनी कुर्सी की सुरक्षा के लिए अशोक गहलोत जी ने डिप्लॉय किया हुआ है, डेप्यूट किया हुआ है। और इसलिए हमारा सीधा सीधा आरोप है कि इसकी पूरे प्रकरण की न्यायिक जाँच होनी चाहिए। निर्दोषों को जिस तरीके से टारगेट करके और उस पे उनको पुलिस का दबाव देकर जिस तरीके से उनको हतोत्साहित करने की कोशिश हुई है, उस पर हमारा ऐतराज है। हमारे करौली के पूर्व चेयरमैन राजाराम है, उनके खिलाफ उन्होंने लगातार पुलिस ने एक आतंकवादी जैसा व्यवहार करके पुलिस उनके पीछे लगी हुई। ऐसे इस तरीके के बहुत सारे लोग हैं, सैकड़ों लोगों पर। मुझे लगता है कि इतना बड़ा मसला था कि जो आप लोगों के समक्ष आना चाहिए था और देश के लोगों को भी इसके बारे में ठीक से जानना चाहिए था कि किस तरीके से लगभग अब दो प्रदेशों में बचे और उसमें भी जिस तरीके से राजस्थान की सरकार तुष्टिकरण कर रही है, वो हम सब के लिए चिंता भी है। हम अपने राजनीतिक तौर पर उसको जिस भी तरीके से काउंटर करेंगे, पार्टी उसकी रणनीति कर ही रही है, लेकिन आपके जरिए आम लोगों तक हमारी भावना पहुँचे, इतना निवेदन था। और मैं आदरणीय राठौड़ साहब से निवेदन करूँगा, क्योंकि वो उस कमेटी का हिस्सा थे और पूरी अच्छे तरीके से उन्होंने पूरी फाइंडिंग्स की हैं, वो अपनी बात आपके बीच में रखेंगे।
मित्रों, प्रदेश अध्यक्ष जी ने राजस्थान के कानून व्यवस्था की भयावह तस्वीर आपके सामने रखी।
मैं मेरी बात प्रारंभ करूं उससे पहले मैं चाहूंगा कि करौली जहां आज सातवें दिन भी लगातार कर्फ्यू है, वहां।
तो अभी आप सुन रहे थे बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष Satish Poonia को, जो कि करौली हिंसा मामले पर Press Conference कर रहे थे।